दोस्तों बदा दें कि भारत छोड़ो आंदोलन सरो भारतिय कॉंग्रेस कमिटी के बॉंबे सेशन दोर आरम किया गया था जिसके मुख्य सूत्राधार हमारे देश की बापू यानी की माहत्मा गांदी थे इसका आरम भाठ अगस तो 1942 में हुआ था और इसी समय तुछ लोग ऐसे भी थे जो भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थर नहीं करते थे इसमें मुस्लीम लीग, इंडियन इंपीरियल पुलिस, ब्रिटिश इंडियन आमी और बहुत से ऐसे व्यापारी जिने तुछ विश्वियुद्ध की वज़े से बहुत अधिक लाप प्राप्त हो रहा था इन सबी ने तब के समय में भारत छोड़ो आंदोलन को अपना समर्थर नहीं दिया था लेकिन फिर भी इस समय कई युवा, आजाद हिंद फॉज और नेताजी सुभास्यंद्र वोस के विचारों से प्रभावित थे जिसके कारणे इन युवाओं ने भारत छोड़ो आंदोलन में भरचल कर इस सलिया महीं देखा जाए तो इस भारत छोड़ो आंदोलन के जरिये पहली बार अमेरिका का समर्थर न प्राप्त हुआ और वहाँ के ततकालिक राष्ट्र पती फ्रैंकलिन डी रोस्वेल्ट ने युनाइटिड किंग्डम के ततकालिक पदान मंतरी विंस्टन चर्चिल को इस बात पर मजबूर कर दिया कि वे भारतियों की मांगों को पूरा करें आलागी तब प्रिटिश सरकार ने भारत को ततकालिक रूप से आजादी दिने सो मना कर दिया था वर्ड वार टू में इंडिया का स्टैंड वर्श उन्री स्टन्टालिस में कई भारती राष्ट्रवादियों और सतंतरता सैनानियों को इस बात का क्रोध था कि भारत को बिना वज़े दूसरे विश्विद्ध में शामिल किया गया है कि दूसरे जगह कॉंग्रेस इस मुद्धे पर दो भागों में बटी हुई थी इसलिए युद्ध के समय कॉंग्रेस के वर्किंग कमेटी के बैठक ने टै किया था कि इस वर्ल्ड वार में भारत का युगदान रहेगा किन्तो इस पर भारत को भी आजादी मिलनी चाहिए आला कि अइनसात्मक विचारों से प्रवावित होने के वज़ए से हमारे बापु यानि कि मात्मा गांदी न इसका समर्थन नहीं किया था मात्मा गांदी किसी भी तरह की युद्ध में शामिल नहीं होना चाहते थे इस वज़े से कहा ये भी जाता रहा है कि भारती नीताओं और सैनिकों में मतबीत युद्ध में भी चलता रहा है लेकिन फिर एक समय ऐसा आया जब बापु को लगा कि अंग्रेज सिर्फ हमारे भारती सैनिकों का यूज करने तो उन्होंने करो या मरो का नारा दिया और ये सब कुछ भारत छोड़ों आंदोलन के दवरानी हो रहा था के लिए गांधी जी को तरदाई ठराया और इन आंदोलन के सभी प्रमुक नेताओं को गिरफतार कर चेल में डाल दिया गया इदर गांधी जी भी एक ही बात पर लेकर अल गए थे कि अब तो देश को आजाद करवाना ही है और इस बात को अंग्रेज भी बहुत अच्छी तरह से जानते थे कि आंदोलन देश के राश्ट उपिता मातमा गांधी के और से चलाए गया वही एक तोर पर देखा जाए तो बापू ने इस आंदोलन के शुरुआत अखिल भारतिय कॉंग्रेस समीती के मुंबई अदिवेशन से की थी करो या मरो आंदोलन में गांधी जी और उनके समर्थकों ने इस पश्ट कर दिया कि वह युद्ध के प्रयासों का समर्थन तब तक नहीं देंगे जब तक की भारत को आजादी न दे दी जाए उनने सपश्ट किया कि इस बार या अंदोलन बन नहीं होगा उनने सभी कांग्रेसियों और भारतियों को अइंसा का साथ करो या मरो के जरिये अंते माजादी के लिए अनुशासन बनाए रखने के लिए भी का लेकिन फिर ऐसा क्या हो गया कि गांधी जी को नजर बंद कर दिया गया बता दे कि आंदोलन के शुरुआत होते ही अंग्रेजों ने सखती दिखाते हुए गिरफटारियां शुरू कर दी आठ अगस को अंदोलन शुरू हुआ और 9 अगस 1942 को दिन निकलने से पहले ही कॉंग्रेस वाकिंग कामिटी के सभी सदस्य गिरफटार के लिए गए थे साथ यसी दुरान अंग्रेजों ने कॉंग्रेस को गयर कानूनी संस्था भी गोशित कर दिया था यही नहीं इसके बाद मामले को दबाने के लिए अंग्रेजों ने कांधी जी को एमद नगर किले में नजर बंद भी कर दिया था जिसके बाद जब भारती और सतंतरता सैनानियों को इसके बारे अमालूम चला तो उन्होंने आग जनी, दंगे और विरोध करना शुरू कर दिये बदा दे के एक सरकारी आख़़ों के अनसार इस जाना अंधोलन में 940 लोग मारे गए थे और 16-13 घायल हुए थे जबकि 60-239 लोगों से अधिक गिरफतारी भी हुई थी आला कि अंग्रेजों के दमन नीती के बाद भी आंदोलन नहीं रुका और लोग ब्रिटिश शासन के प्रतीकों के खलाब प्रदर्शन करने सडकों पर और अधिक संख्या में निकल पड़े इसके बाद ही देखते ही देखते उन्होंने सरकारी इमारतों पर कांग्रेस के जंडे पहराने शुरू कर दिये कुछ लोगोंने खुस से गरफतारियां देना और सामान ने सरकारी कामकाज में रुकावट उत्पन करना शुरू कर दिया वहीं विद्ध्यारती और कामगार हड़ताल पर चले गए जबकि वही बंगाल की किसानों ने करों की बड़ोत्री के खिलाफ एक और संगर्ष छेड़ दिया सरगारी कर्मचारियों ने भी काम करना बंद कर दिया ऐसे में भारत की आजादी के लिए के अतिया सक्षन था क्योंकि भारत छोड़ो आंदोलन की दुरान ही डॉक्टर रामवनोर रोईया जै प्रकाश नारायन और अरुना आसिफ अली जैसे नेता उबर कर सामने आए और देश को एक नई दिशा की और ले गए आंदोलन से संगठित हुआ देश वहीं इस आंदोलन को अपने ओदेश में थोड़ी कम सफलता शुरुआत में मिली तो थी लेगिन इस आंदोलन ने उननिस सव तैलिस के अंद तक भारत के लोगों वो संगठित कर दिया था और इसी वज़े से आंदोलन के अंत में ब्रिटिश सरकार ने संकेत दे दिया था कि सत्ता का स्तांतरन कर उसे भारतियों के आथ में सौप दिया जाएगा इसलिए गांधी जी ने भी आंदोलन को बंद करने का फैसला किया क्योंकि ज्यादतर करांतिकारी जेलों में बंदो चुके थे गांधी जी ने जब आंदोलन को अपचारे ग्रूप से बंद किया तो कॉंग्रेसी नेताओं सहित लगबग एक लाग राजनितिक बंदियों को रिया कर दिया गया दोस्तों अगस्त करांती सन 18-57 के पस्चात देश की आजादी गले चलाये जाने वाले सबी आंदोलनों में सन 1942 के आंदोलन सबसे विशाल और सबसे तीबर आंदोलन साबित हुआ जिसके कारण देखा जाए तो भारत में प्रिटेश राज की नीव पूरी तरह से इल गई थी वह ये आंदोलन का एलान करते वक्त गांदी जी ने भी कहा था कि मैंने कॉंग्रिस को बाजी पलगा दिया है और ये जो लडाई छट रही थी वो अब एक सामुएक और देश की आजादी लडाई है लेकिन अब सवाल खड़ा होता है कि गांदी जी के इतने मेनत अलगन के बावजूद क्यों कुछ संस्थाएं उनका विरोध कर रही है जब सारा देश एक चुट था चली जरा हम ये भी जान लेते मतादे कि भारत छोड़ो अंदुलन के विरोध देश की ही कई अन्य राजनीतिक संस्थाएं कर रही है इनमें मुख्य संस्थाएं थी मुस्लिम लीग, हिंदू मासबा, राष्ट्रिय सोयमसिवक संग, भारती कमिनिस पार्टी और कुछ देशी रियायते शामिल थी मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग का कहना था कि यदि ततकालिक समय में प्रिटिश भारत को इसी हाल में छोड़ के चले जाते हैं तो भारत आजाद तो जाएगा लिकनि मुस्लिमों को हिंदूों के अधीन, यानि की उनकी छत्रशाया में रहना पड़ेगा साथ ही मुस्लिम हिंदूों के दरा दबा दिय जाएंगे और उनकी आवाजें फिर कभी बुलन नहीं हो पाएंगे इसलिए मुहम्मद अली जिन्ना ने गानी के सभी विचारों को माने से इनकार कर दिया बस यही एक कारण था कि युद्ध के समेक बड़ी संख्या में मुस्लिमों ने अंग्रीजों का साथ दिया लेकिन कुछ मुसलिम अब भी देश के आजादी के लिए अपने बलेदान देने को तयार थे इंदू मासबा इंदू राश्रबादियों ने भी इस आंदूलन का खुलकर विरूद किया और आपचारेक तोर पर किसी भी तरह का समर्थन नहीं दिया इन्हें भारत के विवाजन से परिशानी थी और ये एक छत्रा खंड भारत चाते थे बता दें कि संगठन के अध्यक्ष विनायक दामुदर सावरकर शियामा प्रसाद मुखर जी आदी ने मात्मा गांदी के विचारों के साथ से इंकार कर दिया और इंदू मासबा उनका साथ देने से पीछे अट गई थी ये भी एक सच्चाई है भारतिय कॉमिनिस्ट पार्टी ने भी सांडोलन में अपनी सहवागयता दर्ज नहीं कराई थी युद्ध और अंदोलन के समय भारत में ब्रिटिश सरकार ने कॉमिनिस पार्टी पर बैन लगा रखा था क्योंकि कॉमिनिस पार्टी के लोगों ने अपनी पार्टी से बैन हटाने और सोवियत यूनियन को जर्मनी के विरुत युद्ध में मदद करने के लिए ब्रिटिश सरकार की मदद की और बाद में ब्रिटिश सरकार ने कमिनिस पार्टी से देश में बैन अटा लिया ऐसे में देखा जाए तो ये एक भारतिय कमिनिस पार्टी का सोधा था राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग द्वारा भी भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थर नहीं दिया गया था किन्तु इसी समय संग का कोई भी योगदान भारत की आजादी के लड़ाई में नहीं देखने को मिल पा रहा था आता है लोगों में नाराजगी होनी आम बात थी तो दोस्तों ये थी कहानी भारत की आजादी में सबसे एम योगदान रखने वाले आंदोलन की आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षिन में दुरू बताएगा साथ ये वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले